Internet Explorer को तो सब बुरा भुला सुनाते हैं लेकिन आज की तारिक में Microsoft ने एक ऐसा प्राउजर बनाया है जिसको लोग आक्शुल में इस्तेमाल करते हैं including myself Microsoft Edge में एक readout loud नाम की functionality होती है जो कि आपको कोई साभी blog या pdf readout करके सुनाता है यानि कि अब लोग speed change कर सकते हो accent change कर सकते हो try जरूर मानना इसी के साथ Microsoft Edge के अंदर होता है vertical tabs का option जिससे कि आपको सारी की सारी tabs आपके left side पे देखने को मिल जाती है तीसरा feature है sleeping tabs जो की RAM बचाता है जब भी आप बहुत सारी tabs को खोल देते हैं उनको inactive बनाकर और वापस से जब करते हैं तो वो active दुबारा से हो जाती है एक और कमाल का feature है sidebar search जिसमें कि आप कोई भी चीज़ सेलेक्ट करके search मार सकते हैं और वो चीज़ आपको right hand side पर sidebar है उसमें देखने को मिलेगी उसी के सारा एक और feature है scrollable screenshot जिसके लिए मैं chrome को ditch करके edge में आता हूँ एक बहुत लंबा screenshot मिल जाता है और उसको मैं tick वागेरा करके mark करके किसी को भेज सकता हूँ ये सारे के सारे features आप लोग भी जरूर इस्तेमाल करना है एक बार try out तो बनता है